हे गाइस, एक बार फिर से आप सभी का मिस्टर व्यास के अंदर स्वागत है। और आज का वीडियो बहुत ही जबरदस्त है क्योंकि आज वीडियो में बताने वाला हूं कि अगर आप यूट्यूबर बनना चाहते हैं तो कैसे कैसे लोग पैसे कमा रहे हैं और किस कैटेगरी में आप 50 से साठ हजार रुपए एवरी सिंगल मंथ अर्न कर सकते हैं। ये एक बहुत ही डिटेल एनालिसिस से बेस्ड वीडियो है, सो मेक श्योर इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। मैं यहां पर ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, लेकिन ये कहना चाहूंगा हमारे चैनल पर 60% से ज्यादा लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। अगर आप उसमें से एक हैं, एटलीस्ट आज सब्सक्राइब के बटन को क्लिक और बेल आइकन को हिट करना मत भूलिएगा, ताकि ऐसे धमाकेदार वीडियोस मैं बार-बार लाता रहूं। विदाउट वेस्टिंग टाइम चलता है डेस्कटॉप की स्क्रीन पे, लेकिन आपके लिए कुछ स्पेशल एक दो घंटे का मैं वेबिनार करने वाला हूं, उसके बारे में डिटेल जानने के लिए भी आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। मैं आपको बहुत सी डिटेल, मैं आपको वो डिटेल बताऊंगा कि एग्जैक्टली कौन-कौन से लोग उस वेबिनार को ज्वाइन करेंगे। सो, हम लोग आ चुके हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पे। एक छोटा सा अनाउंसमेंट, Supremecampus डॉट कॉम के अगर आप होम पेज पे जाएंगे, अभी तक हमारे पास 120 प्लस स्टूडेंट्स ज्वाइन कर चुके हैं और मैंने यहां पर एक अलग से करिकुलम का एक अलग से टैब सेटअप किया है। यहां पे आकर के आप एवरी सिक्स कोर्सेज के अंदर क्या-क्या कवर किया गया है उसकी सारी डिटेल आप जान सकते हैं, एवरी सिंगल टॉपिक। अगर आप यहां पे आके देखेंगे, ये ब्लॉगिंग रिलेटेड कंप्लीट कोर्स है, ये टोटली एक्टिव है, अप है, स्टूडेंट्स गो थ्रू कर रहे हैं। तो इसी तरीके से आपको इन छह कोर्सेज का टोटल बंडल जो कि Supremecampus के अंदर आपको दिया जा रहा है, इसके बारे में आप ज्वाइन एंड गेट से इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं, क्या pricing and all those stuff. So आप यहां से अभी करिकुलम देख सकते हैं, that is a small update. चलिए गाइस, बात करते हैं कि एग्जैक्टली यूट्यूब को किस तरीके से आप अर्निंग जनरेट कर सकते हैं, या फिर कौन-कौन से लोग जो यूट्यूब पे हैं वो कौन-कौन से मेथड्स को यूज करते हैं जिससे वो अच्छा खासा अर्निंग जनरेट करते हैं, राइट। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे तीन चीजें, अ, डिवाइड की और तीनों चीजों के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये बहुत ही क्रूशियल है, सो बने रहिएगा वीडियो के अंत तक। और जैसा कि मैंने बोला कि हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं दो घंटे के वेबिनार क्या होगा, उसके अंदर क्या-क्या कवर करने वाले हैं, तो उसका भी थोड़ा सा मैं ब्रीफ दूंगा, ओके। तो यहां पे आप देख सकते हैं यूट्यूब पे अर्निंग करने के लिए हमारे पास तीन यहां पर सबसे बेस्ट ऑप्शन है। जहां पे पहला है जो कि एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू है। इट इज ऑब्वियस कि जब आप यूट्यूब पे आपका वीडियो अपलोड होता है तो आपको एक सर्टेन क्राइटेरिया फुलफिल करना होता है, जैसे कि थाउजेंड सब्सक्राइबर और चार हजार घंटे आपको पिछले तीन सौ पैंसठ दिन में, मतलब एक साल के अंदर जब आप इस टारगेट को हिट कर लेते हैं तो आपकी वेबसाइट, आपका यूट्यूब चैनल अप्रूवल के लिए जाता है और वहां पर आपको अप्रूवल मिल जाता है फॉर एडवर्टाइजमेंट। उसके बाद से आपके यूट्यूब चैनल पे एड डिस्प्ले होने लगता है। कुछ कुछ लोगों का ये क्राइटेरिया मैच नहीं है फिर भी ऐड दिखता है, इसका मतलब कि वो रेवेन्यू तो बन रहा है बट वो रेवेन्यू पूरा का पूरा यूट्यूब ले रहा है, जो यूट्यूब ने पिछले 2021 के अंदर ये चेंजेस किया था। तो आपको कमाना है तो ये क्राइटेरिया फुलफिल करना चाहिए, तभी आप एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू बनाना स्टार्ट करेंगे। अब जब एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू की बात आती है तो ये यूट्यूब का सबसे लिस्ट रेवेन्यू मेकिंग क्राइटेरिया है, मतलब ये सबसे कम पैसा है जो आप यूट्यूब से बना सकते हैं। उसका जो एवरेज होता है वो डिपेंड करता है कौन सी कंट्री से आपको ट्रैफिक आ रहा है।
इमेजिन कीजिए अगर आपकी स्पेसिफिक नीश है, अगर आप इंडिया से हैं, तो यहाँ पर जो आपको ट्रैफिक आएगा उसकी बेसिस पे आपको हजार व्यूज पे मिनिमम पचास रुपए और मैक्सिमम तीन सौ रुपए की रेंज के अंदर आपको मिलने की प्रोबेबिलिटी है। इससे भी कम और थोड़ा बहुत ज्यादा हो सकता है अगर आपका ट्रैफिक इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश ऐसी कंट्री से है। मैंने यूट्यूब से कितना पैसा कमाया, अगर ये आपने लास्ट वीडियो नहीं देखा इसको जाके अभी जरूर देखिएगा, वहां पे मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया विथ लाइव अर्निंग प्रूफ कि कितना पैसा मैंने कितने व्यूज पे बनाया। तो यह है एक सॉलिड स्टैट, इसी स्टैट के बेसिस पे आपकी अर्निंग होती है। लेकिन यही ट्रैफिक अगर आपको यूएस और यूके से आता है तो आपके हजार व्यूज पे 700 से लेकर के 1500 रुपए तक भी बन सकते हैं। Okay, so this is number one. और बहुत सारी चीजें डिपेंड करती है नीश के बेसिस पे। ऐसे मेरी नीश है वो मनी मेकिंग के अंदर है, तो मुझे कहीं ना कहीं मिलता है 180 से 200 रुपए के बीच में एवरेज आरपीएम हजार व्यूअर्स के ऊपर। गॉट इट? नाउ ये होता है आपका लिस्ट रेवेन्यू, जहां पर आप व्यूज के पीछे भाग रहे हैं, जितने व्यूज आएंगे उतने पैसा आप बना पाएंगे। और इसका सबसे बेस्ट तरीका जो लोग यूज करते हैं, थंबनेल में कुछ भी डालते हैं, मनी मेकिंग 50 लाख 60 लाख चिपका दो तो आपको व्यूज आने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है, राइट। बट यहां पर आपकी लिमिटेशन हो जाएगी सिर्फ एड रेवेन्यू को लेकर के। अगर आप चाहते हैं कि मैं इसके बारे में डिटेल वीडियो बनाऊं कि किस माइंडसेट से आपको वीडियो क्रिएट करना चाहिए यूट्यूब पे, अभी मुझे कमेंट कीजिएगा। अगर इस वीडियो पे 500 से ज्यादा कमेंट आता है तो मैं वो इनसाइड स्ट्रेटेजी के बारे में डेफिनेटली डिस्कस करूंगा। लेकिन और ज्यादा इनसाइड डिटेल स्टडी में जानना चाहते हैं आप तो डेफिनेटली Supremecampus को अगर आप ज्वाइन कर सकते हैं, यहां पर यूट्यूब सुप्रीम लॉन्च पैड के नाम से मैं डेडिकेटली कोर्स डिजाइन कर रहा हूं, डिजाइन कर रहा हूं, जो आपको ब्लॉगिंग और एफिलिएट के साथ भी मिलेगा। ओके, बट स्टिल इस वीडियो के नीचे जरूर कमेंट करें। अभी जो दूसरी सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट अर्निंग होती है वो होती है स्पॉन्सरशिप। स्पॉन्सरशिप की earning almost every single YouTuber को मिल ही जाती है अगर आपका यूट्यूब चैनल डिसेंट है। क्या होता है स्पॉन्सरशिप? स्पॉन्सरशिप में अर्निंग लेने के लिए आपको एक स्पेसिफिक नीश में काम करना जरूरी है। जैसे मेरी नीश है वो है ब्लॉगिंग या फिर मेक मनी ऑनलाइन। तो इस पर्टिकुलर नीश के अंदर बहुत सारी ऐसी कंपनीज होती है जो हमें अप्रोच करती है और वो डेडिकेटेड वीडियो भी बनवाती है, या फिर वो कहती है कि आप इंटीग्रेशन वीडियो, जो कि आपने बहुत सारे यूट्यूबर के वीडियो के मिडल में आपने देखा होगा एक मिनट की एड आ रही है, राइट। एड नहीं आ रही है मतलब वो सेल्फ एक्सप्लेन कर रहे हैं कि ये वीडियो में ये ये है, ये प्रोडक्ट ये परचेस आप कर सकते हैं। It's more of a recommendation, okay. तो इस टाइप का जो स्पॉन्सरशिप मॉडल होता है वो आपको यूट्यूब को one of the major revenue हो सकता है। लेकिन स्पॉन्सरशिप कितनी मिल सकती है उसके लिए अगर मैं इसको एक्सपेंड करता हूं तो आप देख सकते हैं, अगर आपकी जो स्पॉन्सरशिप मिलने की प्रोबेबिलिटी डिपेंड करती है आपके नंबर ऑफ सब्सक्राइबर और नंबर ऑफ व्यूज पे। अगर आपके पास सब्सक्राइबर है लेकिन व्यूज नहीं है, ओके, तो उस केस के अंदर आपको स्पॉन्सरशिप मिलने की कोई प्रोबेबिलिटी नहीं है। लेकिन अगर आपके पास व्यूज हैं तो स्पॉन्सरशिप मिलने की गारंटीड प्रोबेबिलिटी है। स्पॉन्सरशिप है क्या? एक मार्केटिंग मेथड है। एक कंपनी अपने प्रोडक्ट को मल्टीपल व्यूअर्स के सामने रखना चाहती है जो उसकी डेडिकेटेड ऑडियंस है, ताकि वो उसको परचेस करे। तो यहां पे व्यूज का गेम ज्यादा है एज कंपेयर टू सब्सक्राइबर।
सो ये जरूरी नहीं है कि अगर आपके सब्सक्राइबर हजार है लेकिन आपके व्यूज डेली के पांच से दस हजार आते हैं एक नीश कैटेगरी के अंदर, तो आपको स्पॉन्सरशिप चालीस से पचास हजार तक की भी मिल सकती है। एज कंपेयर टू वो यूट्यूबर जिसके मिलियन में सब्सक्राइबर है लेकिन मंथली उसके जो व्यूज, मंथली मतलब डेली उसके व्यूज हजार भी नहीं आते हैं, तो ऐसे चैनल को कोई स्पॉन्सरशिप नहीं देगा। तो game of a sponsorship is directly proportional to number of views. आपके चैनल पे कितने एवरेज डिसेंट व्यूज आते हैं, ओके? अगर वो पांच से दस हजार व्यूज डिसेंट आते हैं तो आपको कोई भी रोक नहीं सकता एक डेडिकेटेड वीडियो के पैंतीस से चालीस हजार रुपए के लिए। तो इसमें जो मनी मेकिंग पोटेंशियल है वो मिनिमम, मान लीजिए कि अगर आपके पास हजार ही सब्सक्राइबर है, अगर आपके डेली के 500 व्यूज आते हैं, इससे ज्यादा भी नहीं आते, 500 हजार के रेंज में आता है, तो कोई ना कोई आपको एक डेडिकेटेड वीडियो के लिए मिनिमम दो से तीन हजार रुपए इंडिया में आपको मिल जाएंगे। तो इमेजिन कीजिए अगर मंथ के अंदर आपको दो स्पॉन्सरशिप मिलती है तो आप किस तरीके से कितना पैसा बना सकते हैं, और ये स्पॉन्सरशिप कैसे मिलती है वो भी हम डिस्कस करेंगे। अगर आप चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। You got it? तो इस तरीके से आप प्रॉपरली स्पॉन्सरशिप के थ्रू भी अर्निंग कर सकते हैं, which is one of the biggest revenue. अगर आपका यूट्यूब चैनल है, आपका एड रेवेन्यू हो सकता है 20%, तो स्पॉन्सरशिप 30 टू 40% के बीच में रेंज करता है। लेकिन सबसे खास बात, अगर आप यूट्यूब चैनल चलाते हैं तो आपका टारगेट यहां और यहां की बजाय होना चाहिए affiliate revenue. This days YouTube एक ऐसा प्लेटफॉर्म बन चुका है जिसका मोस्ट ऑफ द टाइम्स जो लोग यूज करते हैं that is only for affiliate marketing purpose. हर किसी के वीडियो में आप देख रहे हैं, चाहे कोई लर्निंग दे रहा है, चाहे वो किसी तरीके से कोई एंटरटेनमेंट के वीडियोस बना रहा है, कहीं ना कहीं वो स्पॉन्सर के साथ में वो अपनी एफिलिएट लिंक को इंटीग्रेट करता है। एग्जांपल के लिए आप लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं, मैंने बहुत सारे लिंक पेस्ट करके रखी है। So these are the things जो मेरी स्पेसिफिक नीश के अंदर है, तो ये हो जाता है आपका एफिलिएट रेवेन्यू। अभी आप बात करेंगे एफिलिएट रेवेन्यू किस पे डिपेंड करता है। एफिलिएट रेवेन्यू अगर आपको कमाना है, मतलब किसी थर्ड पार्टी प्रोडक्ट के एफिलिएट प्रोग्राम को ज्वाइन करके उसको किस तरीके से आपको प्रमोट करके अर्निंग करनी है, तो उस केस के अंदर आपको नंबर ऑफ सब्सक्राइबर काउंट कितने भी हो, आप एफिलिएट इनकम जनरेट करेंगे या नहीं करेंगे, ये टोटली डिपेंड करता है ट्रस्ट। और ट्रस्ट कहां से आता है? आपकी कंटेंट के। अगर आपके YouTube चैनल पे जो क्वालिटी कंटेंट अगर आप डिलीवर करते हैं, जहां से लोगों की ग्रोथ और उनको कोई वैल्यू एडिशन होता है, तभी वो आपकी लिंक को जाकर के क्लिक करेंगे। और इससे मुझे याद आया है कि अगर आपने नीचे दी हुई एफिलिएट लिंक मेरी पर्सनल, उसके थ्रू अगर आपने जाकर के कोई होस्टिंग का प्रोडक्ट परचेस किया जो कि मेरा हाईली रिकमेंडेड होस्टिंग है, तो उस केस के अंदर आप डेफिनेटली आए और यहां पर आकर के ये स्पेशल ऑफर का पेज पे आकर के आप आपकी डॉलर 300 वर्थ की फ्री गिफ्ट को क्लेम कर सकते हैं, जहां पर दो घंटे की प्रीमियम ग्रुप कोचिंग है। तो जो मैं आपको ग्रुप कोचिंग की बात कर रहा था, that is only for this people whoever is going and making a purchase through that. आपको इस पेज पे आने के बाद, उस लिंक के थ्रू परचेस करने के बाद, आप यहां पे आने के बाद आप इस गूगल फॉर्म को भरिएगा आपको एक इनवाइट आएगा, उस इनवाइट को ज्वाइन कीजिएगा। आपको दो घंटे के लाइव वेबिनार जो मैं आगे करने वाला हूं उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर हम ब्लॉगिंग, एफिलिएट मार्केटिंग और यूट्यूब से कैसे बिजनेस बिल्ड करें और उसके अंदर कौन-कौन सी लर्निंग आपको लेने की जरूरत है जिससे कि आप ग्रो कर सके, उसके बारे में मैं डिटेल लाइव सेशन करने वाला हूं ओनली फॉर this people. ये क्यों? Because these are the action takers, और जो एक्शन टेकर्स होते हैं उन्हीं को मैं हेल्प करूंगा। तो इसको कैसे क्लेम करना है उसके लिए इस वीडियो को आकर के जरूर देखिए और यहां से आपको इसके बारे में आइडिया लग जाएगा। Got it? So now back to the point. So affiliate revenue के लिए आपको सबसे ज्यादा ट्रस्ट का होना जरूरी है as compare to the subscriber. लोगों के पास में लाखों सब्सक्राइबर होते हैं लेकिन उनके affiliate revenue close to zero होती है। क्यों? इट इज ऑल बिकॉज कि लोगों को उनके कंटेंट पे ट्रस्ट नहीं है। तो मेक श्योर आप एक डिसेंट सब्सक्राइबर, अ, हो तो चल जाएगा, लेकिन एक ट्रस्ट बिल्डिंग सब्सक्राइबर को गेन करें। It is not a game of a viewers, it's a game of a building a trust. तो यहां पर अर्निंग की अनलिमिटेड पोटेंशियल, आपको इतना भी नहीं आइडिया लगेगा कि आप कितना पैसा अर्न कर रहे हैं, राइट? इट्स समथिंग लाइक कि आप एवरी मॉर्निंग उठ करके अगर आपके एफिलिएट डैशबोर्ड को चेक करेंगे आपको दो पांच हजार रुपए दिख जाएंगे। That is what the potential of a YouTube. So ये है यूट्यूब के अर्निंग और money making potentials. I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसको और डिटेल में जानना चाहते हैं एवरी सिंगल कंपोनेंट, मुझे कमेंट कीजिएगा। आई एम जस्ट टेस्टिंग कि आप यूट्यूब में इंटरेस्टेड है या नहीं है। तो मैं इस चैनल पे बहुत सारे यूट्यूब के वीडियोस आने वाले दिनों के अंदर लाने वाला हूं, बट मेक श्योर 500 कमेंट्स आना चाहिए। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो मैं आपको यहां पर, अ, डेफिनेटली एक, अ, क्वालिटी कंटेंट यहां पर हम डिलीवर करेंगे around YouTube as well in more detail. Okay, तो होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसा ही वीडियोस धमाकेदार हम लाते रहेंगे। आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बने रहिए। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के अंदर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।